नमस्कार, आप देख रहे हैं prime tv और मैं हूं आपके साथ ज़ेबा अली। वक्त हो गया है अहम बात का। Ayodhya के गैंग रेप प्रकरण को भारतीय जनता पार्टी हाईकमान ने काफी गंभीरता से लिया है। आपको बता दें कि केंद्रीय मंत्री नरेंद्र कश्यप, राज्यसभा सांसद बाबूराम निषाद और राज्यसभा सांसद संगीता बलवंत के बीजेपी डेलीगेशन ने पीड़िता के परिवार से मुलाकात की, जिसके बाद राज्यसभा सांसद बाबूराम निषाद ने कहा कि मैं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से अनुरोध करता हूं कि पीड़िता को पांच लाख रुपए की धनराशि को बढ़ाकर पच्चीस लाख रुपए कर दिया जाए। इसी के साथ ही सांसद संगीता बलवंत ने कहा कि हमने पीड़िता को आश्वासन दिया है कि उन्हें डरने की जरूरत नहीं, आरोपियों पर सख्त कार्रवाई की जाएगी।
पीड़ित परिवार से मैं मिली हूँ, माताजी से, और उनके दर्द को हमने समझा है कि किन परिस्थितियों में वो अब तक इस चीज को बच्ची छिपाती आ रही थी, डर डर के मारे, धमकी के मारे। लेकिन जब उसके पेट में असहनीय दर्द हुआ, मेडिकल जांच आई तो पता चला कि उसके साथ क्या हुआ है। और जैसे ही यह संज्ञान में आया, योगी बाबा जी ने अपने सुशासन को दिखाते हुए अपराधियों पर कार्रवाई किया। और अभी हम लोग पीड़ित परिवार से भारतीय जनता पार्टी का प्रतिनिधि मंडल मिला है और माताजी को यह आश्वासन दिया है कि कहीं भी किसी से भी डरने की जरूरत नहीं है।
और जो इस गैंग रेप के अपराधी हैं उनको एक एक को सजा दिला के ही हम लोग दम लेंगे। सारी रिपोर्ट पार्टी हाईकमान को देंगे। घटना बहुत गंभीर है तो अभी हम लोग जांच में हैं। जी।
पीड़िता की बेटी की मां से पूरी वार्ता की है और जो चीजें हमें सब समझ में आई हैं उनका संज्ञान लिया है। पूरी रिपोर्ट राष्ट्रीय नेतृत्व को सुपुर्द करेंगे और जिन अत्याचारियों ने, दुराचारियों ने ये घटना घटित की है, हमारी सरकार उत्तर प्रदेश की किसी भी स्तर पर छोड़ने वाली नहीं है।
लखनऊ में अपना दल एस की कार्य समिति की बैठक आज संपन्न हो गई है। आपको बता दें कि इस बैठक में अनुप्रिया पटेल ने आउटसोर्सिंग की भर्ती प्रक्रिया में आरक्षण की व्यवस्था लागू करने की मांग की है। अनुप्रिया पटेल ने कहा कि चतुर्थ श्रेणी की भर्ती इसलिए की जाती है जिसमें दबे कुचले लोगों को नौकरी मिल सके, लेकिन आउटसोर्सिंग में आरक्षण की कोई व्यवस्था नहीं होने से निचले दलित वंचितों को नौकरी नहीं मिल पा रही है। इसलिए इस बात की आवश्यकता है कि आउटसोर्सिंग की प्रक्रिया में आरक्षण की व्यवस्था लागू होनी चाहिए।
देखिए, आउटसोर्सिंग के जरिए जो चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारी हैं उनकी भर्तियां जो हो रही हैं उसमें आरक्षण के नियमों का कहीं पालन नहीं हो रहा है। चतुर्थ श्रेणी की जो नौकरियां होती थी उसमें मुख्य रूप से जो वंचित वर्ग है, जो दबे कुचले वर्ग के लोग हैं, उनको इसमें भर्तियां मिलती थी। अब जब आउटसोर्सिंग के जरिए ये भर्तियां हो रही हैं और आरक्षण का उसमें कोई नियम लागू नहीं है, तो छोटी मोटी एक क्लास फोर की नौकरी पाने का भी जो एक गुंजाइश होती थी दबे कुचले वर्ग के पास, वो खत्म हो रही होती जा रही है या कहिए हो गई है। तो इसलिए हमारी पार्टी ये चाहती है कि आउटसोर्सिंग की प्रक्रिया के जरिए जो भर्तियां हो रही हैं उसमें जो आरक्षण के नियम है उसका पालन होना चाहिए। अपराधी की न कोई जाति होती है, न कोई मजहब होता है। महिला अपराधों के मामले में कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए और इस घटना में जांच चल रही है। जो भी दोषी है उसको बख्शा नहीं जाना चाहिए, जो भी दोषी है। उत्तर प्रदेश में दस सीटों पर जो उपचुनाव है उसमें हमारा एन डी ए का गठबंधन हर सीट पर लड़ने जा रहा है और एन डी ए के गठबंधन का जो भी प्रत्याशी होगा उसको एन डी ए में शामिल सभी दल मिलकर जिताने का प्रयास करेंगे।
पाँच सौ करोड़ की ठगी करने वाला आलोक जैन अरेस्ट, एल you see सी के नाम से चलाता था फर्जी चिटफंड कंपनी, अठारह हजार लोगों से की थी पाँच सौ करोड़ रुपए की ठगी, कई राज्यों में एजेंटों के माध्यम से करता था ठगी। एस I T जांच में हुआ फर्जी चिटफंड कंपनी का खुलासा, कंपनी के अन्य सदस्यों की तलाश में पुलिस जुट गई है। बी बी I P कार्यालय को सीज कर दस्तावेज किए गए हैं बरामद।
देखिए, जनपद ललितपुर में और हमारे जो अन्य राज्य हैं वहाँ पर एल you see सी के कंपनी बना करके कई हजार लोगों को उसमें जोड़ करके कई हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट करा करके कराने वाली ये कंपनी है, जो कि फर्जी तरीके से और कुटरचित तरीके से दस्तावेज आकर्षक जो है प्रलोभन दे करके यह काम करने वाली एक कंपनी के रूप में इनके सभी राज्यों में अलग अलग ज़िलों में इनके एजेंट हैं जो कि ये काम करते हैं। उसी में जो हमारे ललितपुर जनपद का जो मुख्य सरगना है, जिसका नाम आलोक जैन है, जिसके ऊपर हम लोगों ने पच्चीस हज़ार रुपये का इनाम घोषित किया हुआ था। उसको।
दरअसल हम आपको बता दें कि तीर्थ नगरी ब्रजघाट से अमरोहा गंगा जल के लौट रही एक कावड़ देश के नाम के शिव भक्तों पर भाजपा नेता ने बुलडोजर पर चढ़कर उन पर पुष्प वर्षा कर उनका जोरदार स्वागत किया।
कांवड़ियों के लिए उन्होंने गजरौला के बसंत होटल के बाहर भंडारे का आयोजन भी किया। इस दौरान भाजपा नेता डॉक्टर सोरन सिंह ने खुद कांवड़ियों को भोजन परोसा और उन्होंने पानी की बोतलें भी वितरित की। भाजपा नेता डॉक्टर सोरन सिंह ने कहा कि सावन का पवित्र माह चल रहा है, शिव भक्त लंबा सफर तय कर कांवड़ लेकर आते हैं। हम सभी को शिव भक्तों की सेवा करनी चाहिए।
पवित्र सावन का मास चल रहा है, इसमें भगवान भोलेनाथ की हर आदमी सेवा करना चाहता है, जो भी सनातन में विश्वास रखता है, जो हिंदू है वो सेवा करना चाहता। उसी क्रम में आज ये भोलों की सेवा के लिए भंडारे का आयोजन किया गया। और भगवान शिव पीछे आप मूर्ति में देख रहे हैं, इनकी कृपा से पूरी दुनिया, पूरा देश, पूरे संसार चल रहा है। तो भोले सबकी सब पर नजर बनाए रखें, सबका कल्याण करें, इसी इसी मनोरथ के साथ।
राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग उत्तर उत्तर श्याम त्रिपाठी ने पीड़ित पांच साल की बच्ची और परिवार से छेड़छाड़ के मामले में मुलाकात की। इस दौरान सी ओ रामनगर ने बताया कि आरोपी चालक पर मुकदमा दर्ज का कर उसे गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है। बताया जा रहा है कि श्याम त्रिपाठी वी पी एन विद्यालय पहुंचकर चालक के नियुक्त पत्र देखा। इसके अलावा स्कूल की मान्यता, शिक्षकों की विद्यालय की नियुक्ति, योग्यता, प्राथमिक उपचार किट, बच्चों की संख्या और अन्य जरूरी विषयों पर बातचीत भी की।
महिला सुरक्षा और बच्चों की सुरक्षा के लिए जो है बहुत तत्पर हैं। मैं भी जो है बाल आयोग जो है हमारा जो है सूचना जैसे मिली वैसे मैंने जो है अपने सी डब्ल्यू सी से बात करके कल ही इसकी पूरी रिपोर्ट ली है और आज हमने प्लान बनाया है। अभी रास्ते में मुझे जानकारी मिली कि जैतपुर में ऐसी घटना घटी है। मैंने वहाँ से भी बात सबको की, मैं यहाँ के बाद वहीं सीधे जा रहा हूँ और जो भी अपराध किए हैं उसको सज़ा मिलेगी जो है, और इनकी पुश्तें जो है याद करेंगे कि जो है सज़ा जो हमने अपराध किया उसकी सज़ा मिलेगी।
अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के नॉन टीचिंग स्टाफ ने रजिस्टर कार्यालय के बाहर धरना प्रदर्शन शुरू कर दिया। कर्मचारियों का आरोप है कि अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय प्रशासन ने पंद्रह कर्मचारियों को नौकरी से बाहर का रास्ता दिखाया है, जिसको लेकर कर्मचारियों में आक्रोश नजर आ रहा। कर्मचारियों के द्वारा लगातार प्रशासन से बातचीत करने की कोशिश भी की गई, लेकिन ए एम यू प्रशासन हर रोज मोहलत मांगता हुआ नजर आता, लेकिन उन्हें न्याय नहीं दिलाता। यही कारण है कि रजिस्ट्रार कार्यालय के बाहर धरना प्रदर्शन अब शुरू कर दिया गया है। प्रशासन के द्वारा उन्हें समझाने का प्रयास किया जा रहा, लेकिन ये भी कर्मचारी का दावा है कि अड़तालीस घंटे के अंदर उनकी सुनवाई नहीं की गई तो वो भूख हड़ताल करने के लिए मजबूर हो जाएंगे, जिसके जिम्मेदार ए एम यू प्रशासन होगा।
एकेडमिक स्टाफ कॉलेज के नाम से पहले हमारा ऑफिस था, उसका नाम बदल के अब इस वक्त जो है M M T T C हो गया है। तो अभी वहाँ से यू जी सी से जो हमें फंड करता था उस एजेंसी ने नोटिस दिया कि सब एक, एक फाइनेंशियल असिस्टेंट टाइप चीज़ थी, एक रजिस्ट्रेशन फ़ीस थी, वो बंद कर दी उन्होंने, जिसकी वजह से इन्होंने हमें सैलरी डिसकंटिन्यूएशन का नोटिस दिया है कि अब हम सैलरी नहीं देंगे। तो एक जुलाई से हम लोगों को जो है सैलरी डिसकंटिन्यू कर दिया है।
अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के जे N M C medical college को लेकर सांसद सतीश गौतम ने बड़ा बयान दिया है। सांसद सतीश गौतम के द्वारा सदन में चल रही कार्रवाई के दौरान जे N M C medical college में हिंदुओं का इलाज करने का बड़ा आरोप लगाया गया है। उनके द्वारा सदन में बयान देते हुए ये कहा गया कि जे N M C medical college की तर्ज पर दीनदयाल अस्पताल अलीगढ़ को आधुनिक करने की जरूरत है। उन्होंने आगे कहा कि जे N M C medical college को केंद्र सरकार के द्वारा ट्रामा सेंटर दिया गया, लेकिन यहाँ हिंदुओं का इलाज नहीं होता। हिंदू यहाँ इलाज कराने से कतराते हैं। वहीं जे N M C medical college की प्रिंसिपल वीना महेश्वरी ने सांसद सतीश गौतम के बयानों को निराधार बताया है।
मैंने इस तरह का कभी कोई चीज़ एक्सपीरियंस नहीं करी है। जो मरीज आता है ना कभी उसकी जाति पूछी जाती है, ना उसका कुछ, ना उसके संग किसी तरह का भेदभाव होता है। हर मरीज को उसकी बीमारी पूछी जाती है और उसके साथ उसी हिसाब से उसका इलाज चलता है। और हमारा मेडिकल कॉलेज एक रेफरल सेंटर है। सारे आसपास की डिस्ट्रिक्ट्स जितनी भी हैं, बदायूं, कासगंज, एटा, हाथरस, वहाँ के सब मरीज आते हैं और बिना किसी उसके इलाज होता है उनका। अभी आपको मालूम होगा कि कासगंज की ट्रेजिडी हुई, हाथरस की ट्रेजिडी हुई, उसमें ज़्यादातर सब दूसरे समुदाय के लोग थे, हिंदू समुदाय के, और किसी के के साथ किसी भी तरह का भेदभाव नहीं किया गया। पूरी निःशुल्क सुविधाएं दी गई उनको, एक पैसा नहीं चार्ज किया गया, सारा चीज़ उनको फ्री में किया गया। अगर ऐसा कुछ होता तो फिर ये चीज़ नहीं होती।
उन्होंने जो बयान दिया है वो तो सब लोग आप देख ही रहे हैं, लेकिन मैं बता देना चाहता हूँ यहाँ किसी भी प्रकार का भेदभाव तो नहीं किया जाता। ऐसा ज़रूर हो सकता है कि कोई स्टूडेंट है या यहाँ यहाँ के एम्प्लॉई हैं, उनका पर्चा उनको पहले एक दो लोगों को ले लिया जाए, उसके बाद ले लिया, ऐसा तो हो सकता है, लेकिन ये नहीं है। और बाकी हमारी जो प्राचार्य है उन्होंने बता ही दिया है। तो मैं तो भैया यही कहना चाहूँगा कि जे और माननीय मोदी जी से भी और राष्ट्रपति महोदय से भी और धर्मेंद्र प्रधान जी से भी और यहाँ की वाइस चांसलर महोदय से भी, मैं तो भैया यही कहना चाहूँ, सबका साथ सबका विकास पूरे हिंदुस्तान के अंदर हो रहा है, लेकिन अलीगढ़ यूनिवर्सिटी की तरफ भी जैसे ट्रामा दिया गया है तो धन्यवाद देना चाहूँगा मैं मोदी जी को। लेकिन यहाँ के जो लोग हैं, हम डेली बेसिस पर कार्य कर रहे हैं, तो इन लोगों को रेगुलर किया जाए, इन मुद्दों पर उठाया जाए और बजट को यहाँ थोड़ा सा और बढ़ाया जाए।